ना ही तुम्हारे स्कूल में और ना ही किसी कोचिंग के अंदर तुम्हें यह बताया जाएगा कि नोट्स कैसे बनाते हैं, लॉन्ग नोट्स क्या होते हैं और शॉर्ट नोट्स क्या होते हैं, नोट्स बनाने किस सब्जेक्ट के होते हैं, क्या हमें सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स बनाने हैं, SST, science, math, English, Hindi, या फिर हमें कुछ ही सब्जेक्ट्स के नोट्स बनाने हैं। आखिर वो जो टॉपर है ना जो कि 95 प्लस लेकर आया है, वो नोट्स कैसे बनाता है, नोट्स बनाने का बेस्ट मेथड आखिर है क्या। तो हाय एवरीवन, मेरा नाम है Prashant, mentor of thousands of students, और ये है हमारा नाइन्थ और टेंथ का चैनल। आज का टॉपिक एक बहुत डिफरेंट और एक थोड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि आज के समय पर ना नोट्स मेकिंग इसके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा है। मैंने कई इंटरव्यूज लिए और आपके ही सीनियर बैच के इंटरव्यूज कई मैंने लिए, आपको शॉर्ट्स के फॉर्म में मैंने आपको दिखाए भी, तो उनमें से कई लोगों ने लाइन बोली थी कि भैया नोट्स मैंने खुद के बनाए थे, खुद के। आज के समय पर क्या हो गया ना कि 90% रियलिटी बता रहा हूं, 90% जो लोग हैं ना वो खुद के नोट्स नहीं बनाते। उन्हें क्या चाहिए कि अच्छा यार ये कोचिंग वाले नोट्स दे देते हैं, अच्छा यार भैया मैं ऑनलाइन क्लास लगा रहा हूं वहां से नोट्स मिल जाते हैं, भैया खुद के मैं नोट्स नहीं बनाता। क्यों नहीं बनाता? क्योंकि भैया मेरे पास टाइम नहीं होता। और ये सबसे बड़ी मूर्खता है, नोट्स बनाना सबसे इंपॉर्टेंट है। क्यों? साइंटिफिक रीजन क्या है? दो रीजन है। सबसे पहले जब हम नोट्स बनाते हैं ना तो चीजें ऑटोमेटिकली हमारे अंदर जाती जाती हैं, जाती जाती हैं, क्योंकि साइंटिफिकली प्रूवन है जो हम लिखते हैं वो हमें याद होता है। इस बात को हमें याद रखना है। और दूसरा रीजन ये है कि जब हम उन नोट्स को लास्ट के टाइम में रिवाइज करेंगे ना तो हम बहुत जल्दी रिवाइज कर पाएंगे। पता है क्यों? क्योंकि वो हमने खुद ने लिखे हैं। होता है ना कि हम खुद की राइटिंग तो बहुत आसानी से पहचान लेते हैं, बट जब हम किसी और की कॉपी से पढ़ रहे होते हैं तो हमें याद करने में दिक्कत आती है, समझने में दिक्कत आती है। तो नोट्स बनाना तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर तुम एक वो स्टूडेंट हो जो कि 90 प्लस का एम लेकर बैठे हो और अगर मेरे चैनल पे हो, हमारे ई एक्सपी हब के चैनल पे हो, तो ऑब्वियस सी बात है एम तो तुम्हारा 90 प्लस ही है, 90 से कम तो एम होगा नहीं, तो तुम्हें तो भाई नोट्स खुद के ही बनाने हैं। अब सवाल यहाँ पर आता है नोट्स बनाए कैसे जाते हैं, जिसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है। देखो दो प्रकार के नोट्स होते हैं, दिखा भी देता हूं। पहले होता है हमारे लॉन्ग नोट्स और एक होता है हमारे शॉर्ट नोट्स। दोनों को डीपली समझाऊंगा कैसे बनाने हैं, किस सब्जेक्ट के कैसे बनाने हैं, सारी चीजें क्लियर करता हूं। सबसे पहले हम आगे बढ़ते हैं लॉन्ग नोट्स के साथ। लॉन्ग नोट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि, ठीक है, तो अब सवाल ये आता है कि भैया लॉन्ग नोट्स बनाने कैसे होते हैं। तो देखो इमेजिन करो, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस से समझाता हूं। एक नोटबुक पेन लिया नोट करते रहो, ऐसे खाना खाते टाइम इस वीडियो को मत देखो, इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। अब देखो लॉन्ग नोट्स की जब हम बात कर रहे हैं ना, तो इमेजिन करो आप स्कूल जाते हो या फिर चलो आप एक कोचिंग जाते हो। इमेजिन करता हूं आप एक ऑनलाइन कोचिंग कहीं आपने ज्वाइन कर रखी है या फिर आपने ऑफलाइन कर रखी है या फिर आप केवल स्कूल जाते हो। तो उस समय पर इमेजिन करो बोर्ड पे आपके साइंस का टीचर आपको पढ़ा रहा है, तो साथ साथ में साइंस के टीचर आपको नोट्स वहां पर लिखवाते रहते होंगे, है ना। तो आपको क्या करना है, ये जो लॉन्ग नोट्स होते हैं ना, ये आपको ड्यूरिंग लेक्चर बनाने होते हैं, ड्यूरिंग लेक्चर। अब पता है बहुत बच्चे क्या गलती करते हैं, सबसे बड़ी गलती यहां पर क्या है, स्टूडेंट्स क्या करेंगे, भैया कोचिंग में तो ना मैं रफ में लिख लेता हूं, कोचिंग में तो भैया मैं क्या करता हूं रफ में लिख लेता हूं, जल्दी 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 जल्दी। अब जैसे ही मैं घर आता हूं ना भैया, तो फिर मेरी जो अच्छी अच्छी राइटिंग है, अच्छे अच्छे पेन से ना मैं फिर पूरा लिखता हूं वापस। ये सबसे बड़ी बेवकूफी है, ये सबसे बड़ी बेवकूफी है। क्यों कह रहा हूं, हम 2023 की दुनिया में जी रहे हैं, ठीक है? स्मार्ट वर्क, हार्ड वर्क रटना छोड़ दो, स्मार्ट वर्क करना है। स्मार्ट वर्क कैसे करेंगे? हम जब लेक्चर के दौरान टीचर हमें नोट्स लिखवा रहा होगा, साथ साथ में हमें लिखते रहना है, साथ साथ में लिखते रहना है। बट भैया प्रॉब्लम यह है कि साथ साथ में लिखा नहीं जाता, लिखा नहीं जाता। तो उसके दो आंसर हैं, पहले प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, लिखना पड़ेगा। दूसरी चीज, तुमसे इसलिए नहीं लिखा जाता क्योंकि जो टीचर लिखवाता है तुम वो लिखते हो। पता है मैं अपने टाइम पे नोट्स कैसे लिखता था? मैं लिखता था, टीचर ने एक लाइन लिखी, मैं अपने शब्दों में उस लाइन को लिखता था। वो जो पूरी लाइन है मैंने अपने शब्दों में लिखी। कैसे? मैंने शॉर्ट फॉर्म का यूज करा, मैंने शॉर्ट फॉर्म का, जैसे कि कुछ शब्द होते थे मैक्सिमम, तो मैं उसको लिखता था अपने नोट्स के अंदर एम ए एक्स, ये मेरी शॉर्ट फॉर्म थी। मिनिमम को मैं एम आई एन लिखता था, बिटवीन को मैं बी टी डब्ल्यू लिखता था। तुम भी करते होगे शॉर्ट फॉर्म का यूज। तो नोट्स बनाते समय शॉर्ट फॉर्म का यूज करो, बहुत इंपॉर्टेंट है। लेक्चर के दौरान नोट्स बनाओगे, घर आके नोट्स नहीं बनाए जाते, इस चीज को समझ लेना। अगर घर आके नोट्स बना रहे हो तो कुछ कुछ ही टॉपिक्स के बनाना जो तुम्हारा कोचिंग में बिल्कुल ही रह गया। टीचर कभी कभार होता है ना, मिटा देते हैं, कहते हैं कि बाद में नोट कर लेना, उस टाइम पर करना, हर बार मत करना। तो पहला पॉइंट एकदम क्लियर है। Technique number two, box technique, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भैया। बॉक्स टेक्निक क्या होती है, ध्यान से सुनना। देखो ये स्पेशली आपकी साइंस और आपकी मैथ के लिए एक टेक्निक है। इस टेक्निक में हम क्या करते हैं ना, देखो मैं आपको समझाता हूं। कभी कभार क्या होता है ना, आपको मानो आपका कल टेस्ट है, तो आपको क्या करना है ना, आपको केवल मैथ्स के फॉर्मूले रिवाइज करने हैं। तो जब भी आप मैथ या फिर साइंस में फिजिक्स के नोट्स बना रहे हो ना, तो जितने भी फॉर्मूले हैं, जितने भी फॉर्मूले हैं, जैसे एक फिजिक्स में फॉर्मूला आता है current equals to Q by T, तो इस फॉर्मूले को बॉक्स के अंदर डाल दो, बॉक्स के अंदर, नोट्स के अंदर अपने उसको बॉक्स ऐसे बना दो। तो जैसे ही तुम रिवीजन करने आओगे तुम्हें बॉक्स दिखेगा दूर से ही, क्योंकि बॉक्स तो हाईलाइट हो जाता है, और तुम डायरेक्ट फॉर्मूला पढ़ोगे और आगे बढ़ जाओगे। जल्दी रिवीजन करने का तरीका है। तो जितने भी फॉर्मूला है, जितने भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, उनको बॉक्स के अंदर मार्क कर लेना। अब तीसरा पॉइंट क्या है, फ्लो डायग्राम। फ्लो डायग्राम क्या है भैया? देखो कभी कभार स्पेशली फॉर sst तुम क्या करोगे ना, तुम फ्लो डायग्राम का यूज लोगे। कभी कभार ऐसा होता होगा ना, टीचर ना बहुत जल्दी जल्दी sst के नोट्स बना देते हैं, जल्दी जल्दी लिख देते हैं और तुम लिख नहीं पाते। तो sst के नोट्स बनाने का सबसे बेहतरीन तरीका है कि फ्लो डायग्राम बनाओ। कभी कभार, मैं ये नहीं बोल रहा हर बार, कभी कभार। अब देखो बच्चे क्या करते हैं ना, बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैंने करते हुए सुना है कि वो क्या करेंगे, जैसे एक चैप्टर है 10th क्लास का नेशनलिज्म इन यूरोप, तो उसके नोट्स बना रहे हैं, तो पहले हेडिंग डाल दी नेशनलिज्म इन यूरोप, अब पूरी पूरी स्टेटमेंट लिख रहे हैं कि nationalism in Europe was held in the year, और क्यों हुआ था, कैसे हुआ था, पूरी पूरी थ्योरी लिख रहे हैं। मैं कहता हूं पूरी थ्योरी मत लिखो, तुम क्या करो, तुम चार्ट मेथड का यूज लो। यहां पर हेडिंग डाल दी नेशनलिज्म इन यूरोप, अब ऐसे सर्कल बना दो। पहला पॉइंट वाई, क्यों हुआ था, यहां पर रीजन लिख दो। व्हेन, व्हेन कब हुआ था, यहां पर रीजन लिख दो। कैसे हुआ था, यहां पर लिख दो।
जल्दी। ये क्या हो गया? नोट्स हो गए, बढ़िया तरीके के नोट्स हो गए। जब तुम पढ़ोगे तो ये चार्ट फॉर्म तुम्हारे दिमाग में एक बार में याद हो जाता है। और ये साइंटिफिक स्टडी भी बोलती है अगर तुम चार्ट बनाकर याद करते हो तो चीजें बहुत जल्दी तुम्हें याद हो जाती हैं। देखो वीडियो लंबी है, पहले ही बता देता हूँ, बट बहुत ज्यादा यूजफुल है, बहुत ज्यादा यूजफुल है, तो प्लीज इसको पूरी देख लेना और अपने एक मित्र के साथ शेयर भी कर देना, ठीक है। समझ गए? ये थी हमारी लॉन्ग सारी टेक्निक्स। एक लास्ट पॉइंट बता देता हूं, यहां पर देखना, leave page after every chapter. दो से तीन पन्ने हर चैप्टर के बाद छोड़ो। क्यों? बाद में कभी पता क्या होगा कि जैसे कि तुमने एक चैप्टर के नोट्स बना लिए, बाद में तुम्हें ऐसा लगेगा कि यार इस चैप्टर के अंदर ना ये वाला एक टॉपिक और ऐड कर देता हूँ, ये वाला सवाल और अपने नोट्स के अंदर ऐड कर देता हूँ। होता है ना ये, अभी तुम, अभी तो तुम्हें नहीं लग रहा होगा, बट बाद में जब तुम क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, जब तुम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करोगे, जब तुम सैंपल पेपर करोगे, तो तुम्हें लगेगा कि अपने नोट्स के अंदर ये वाला सवाल जरूर डाल देता हूँ। तो इस वजह से हर चैप्टर की एंडिंग के बाद एक या फिर दो पेज तुम्हें छोड़ने ही छोड़ने हैं, ठीक है। यहां तक क्लियर है। अब जल्दी से बढ़ते हैं आगे अपना शॉर्ट नोट्स की तरफ। अब पहला सवाल, भैया शॉर्ट नोट्स बनाना जरूरी है क्या? और जरूरी है तो क्यों है यार? देखो यार, शॉर्ट नोट्स हमें सारे सब्जेक्ट के नहीं बनाने होते, हमें उन सब्जेक्ट के बनाने होते हैं जो कि थोड़े लेंदी होते हैं। लेंदी जैसे कि sst बहुत इंपॉर्टेंट है, साइंस के अंदर बायोलॉजी, केमिस्ट्री है ना, या फिर पूरी साइंस के भी तुम शॉर्ट नोट्स बना सकते हो तो बनाओ। मैथ के शॉर्ट नोट्स नहीं बनाने होते, उनके लिए तुम फॉर्मूला शीट बनाओ। अगर तुम खुद से नहीं बना सकते फॉर्मूला शीट तो मैंने अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर पूरी की पूरी फॉर्मूला शीट को अपलोड कर रखा है, उसको तुम देख लेना, ठीक है। लिंक टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर डाउनलोड कर लेना। तो तुम्हें क्या करना है, sst और साइंस के लिए स्पेशली आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। अब देखो, मैं ये नहीं कह रहा कि हर एक स्टूडेंट शॉर्ट नोट्स बनाए, मैं उन स्टूडेंट्स के लिए कह रहा हूं जिन्हें याद करने में दिक्कत आती है। बहुत तुम्हारे साथ होता होगा ना, तुम पढ़ते हो एक दिन बाद भूल जाते हो, दो दिन बाद भूल जाते हो। अगर तुम्हारी मेमोरी कैपेसिटी कम है ना तो शॉर्ट नोट्स बनाओ, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब सवाल ये उठता है भैया बनाने कैसे, हमने लॉन्ग नोट्स तो बना लिए भैया, शॉर्ट नोट्स कैसे बनाए? तो देखो शॉर्ट नोट्स जो होते हैं ना वो लॉन्ग नोट्स से ही बनते हैं। कैसे? अब देखो इमेजिन करो ये मेरे पास कॉपी है, ये कॉपी है मेरी लॉन्ग नोट्स की कॉपी, ठीक है, ये मेरे हैं एल एन लॉन्ग नोट्स, ये कॉपी मैंने खोल के रखी है। अब मैं क्या करूंगा, मैं एक पेज निकालूंगा, एक पिन पेज जो होता है तुम्हारी कॉपी का वो निकालना। शॉर्ट नोट्स हर चैप्टर का पूरे के पूरे नोट्स एक या फिर दो पेजेस के अंदर आपको बनाने होते हैं। इसी का मतलब होता है शॉर्ट नोट्स, मतलब हर चैप्टर को तुम एक पेज के अंदर ले आओगे, ये इसका मतलब होता है शॉर्ट नोट्स। तो देखो मैं क्या करूंगा, ये मेरे लॉन्ग नोट्स। अब मैंने क्या करा, मैंने एक पिन पेज निकाला और उस पिन पेज पे छोटा छोटा लिखना स्टार्ट करा। इस लॉन्ग नोट्स को मैंने पढ़ा और इस लॉन्ग नोट्स से जो भी मुझे इंपॉर्टेंट लग रहा है ना, यार मुझे लगता है कि यार साइंस का मैं चैप्टर पढ़ रहा हूँ इलेक्ट्रिसिटी, मान लो इलेक्ट्रिसिटी का एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं, मुझे लगता है ये वाला कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, ये वाला फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, ये वाला कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है। मैं चैप्टर पढ़ रहा हूँ केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, मुझे लगता है कि यार केमिकल रिएक्शन इक्वेशन में डीकंपोजिशन रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे बना रहा हूं मैं? लॉन्ग नोट्स की मदद से। जब तुम अपने लॉन्ग नोट्स पढ़ोगे ना तो तुम्हें ऐसा लगेगा कि आधी चीजें तो मैंने ऐसे ही लिख दी थी। थ्योरी लिखते हो ना तुम पूरी की पूरी कि व्हाट इज डीकंपोजिशन रिएक्शन, अब क्या तुम इस डेफिनेशन को फिर से अपने शॉर्ट नोट्स के अंदर लिखोगे? नहीं लिखोगे। वो तो तुम्हें याद हो गई ना, डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होती है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होती है, क्या हमें वापस से लिखनी है? नहीं नहीं। शॉर्ट नोट्स का मतलब है बिल्कुल छोटे छोटे नोट्स, हर चैप्टर को एक से दो पन्ने के अंदर हमें पूरा का पूरा कर देना है, ठीक है। अब देखो इसके अंदर ना कुछ टेक्निक्स होती हैं जो कि यूज की जाती है। पहली टेक्निक है स्प्लिट पेज टेक्निक। ये क्या होती है? देखो ये एक छोटी सी टेक्निक है। एक ना साइंटिफिक स्टडी के अंदर हमें यह पता चला था कि हम रिवाइज उतने अच्छे से करते हैं जितने कम पेजेस के हमारे नोट्स होते हैं। तो अगर आपके दस पन्ने के नोट्स हैं तो आपको लास्ट के टाइम में बहुत मुसीबत होगी याद करने में, और अगर आपके केवल एक पेज के नोट हैं तो आपको आसानी होगी याद करने में। तो हमें क्या करना है ना, हमारे पेज को, हमारे पेज को शॉर्ट नोट्स की बात कर रहा हूं, हमारे पेज को हम स्प्लिट कर सकते हैं ऐसे, और यहां पर लिख सकता हूं मैं, और मैं यहां पर लिख सकता हूं छोटा छोटा। उससे क्या होता है, एक पेज के अंदर ही पूरा चैप्टर खत्म हो गया। जब आपका दिमाग रिवीजन के टाइम पे नोट्स को देखेगा ना तो उससे लगेगा ये तो थोड़े से ही है, इसको तो अभी कर दूंगा, ठीक है। तो ये टेक्निक बहुत अच्छी है, स्प्लिट मेथड। उसके अलावा है लॉन्ग, लॉन्ग नोट्स के मदद से हमें बनाना होता है। ये सारी चीजें मैंने आपको समझा दी। एक थोड़ा सा आपको सैंपल दिखा देता हूं मैं कि हमारा जो नोट्स है वो कैसे दिखते हैं। शॉर्ट नोट्स कुछ ऐसे दिखते हैं। ये तो वैसे आई I T JEE के नोट्स हैं, बट मैं आपको दिखा देता हूं कि यार ऐसे कुछ दिख रहे होते हैं। I hope कि तुम्हें क्लियरली दिख रहा होगा। छोटा छोटा, बिल्कुल छोटा छोटा। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन पर अटैच कर दूंगा यही वाली इमेज, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बट आप देख रहे होगे तो बिल्कुल छोटा छोटा यहाँ पर। हमें क्या करना है, हमें एक पेज के अंदर, एक पेज के अंदर पूरा चैप्टर खत्म कर देना। इसके अलावा जो मैंने तुम्हें फ्लो मेथड बताया था ना, उसका भी एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसे ये एक एग्जांपल है हमारा फ्लो मेथड का। जैसे कि ये इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर है, उसके फ्लो मेथड के अकॉर्डिंग नोट्स बना रखे हैं, तो आप देख सकते हो इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर लिख दिया, बेसिक बेसिक पॉइंट्स लिख दिए, और भी बहुत सारी चीजें इसके अंदर आपको दिख जाएंगी। तो ऐसे होते हैं कुछ हमारे शॉर्ट नोट्स की कुछ टेक्निक्स हैं जो कि मैं तुम्हें बताना चाहता था आज। ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार। ये जो छोटी छोटी चीजें होती है ना, नोट्स बनाना, शॉर्ट नोट्स बनाना, ये लास्ट के टाइम में बहुत मदद देती हैं। आज तुम्हें लग रहा होगा यार भैया क्या फालतू बात कर रहे हो कि लॉन्ग नोट्स भी बनाए, शॉर्ट नोट्स भी बनाए। मैं तुम्हारे जैसे पिछले साल तीन लाख से ज्यादा दसवीं के बच्चों को मेंटोर कर चुका हूँ, ठीक है। और मैंने एक एवरेज बच्चे को भी देखा है, मैंने एक टॉपर बच्चे को भी देखा है, हर एक कैटेगरी के स्टूडेंट को देखा है। मैं इस एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि वो जो टॉपर स्टूडेंट है ना, वो ज़्यादा कुछ अलग नहीं कर रहे थे, कंसिस्टेंसी से पढ़ाई कर रहे थे और क्या कर रहे थे, नोट्स बना रहे थे, अपने नोट्स बना रहे थे, किसी और के नोट्स के भरोसे नहीं बैठे थे, अपने नोट्स बना रहे थे। नोट्स बनाना स्टार्ट कर दो, लॉन्ग नोट्स शॉर्ट नोट्स कैसे बनाने, I hope एकदम क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट बचता है तो या तो तुम कमेंट में नीचे पूछ सकते हो, उसके अलावा या तो तुम मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, लिंक मैं सारी चीजों के डिस्क्रिप्शन में दूंगा, टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना। ऑन this note शुक्रिया एवरीवन, मेरा नाम है प्रशांत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।